कि मेरा नाम निमोद कुमार है कि गाउन रुकावास जिला सिर्सा लियना से बोल रहा हुआ इसे पैसे से मैं और वेटमदी प्रेप्टिस करता हूं यानिकी पस्वां का डॉक्टर है कि मैंने अभी हाली में डॉक्टर कृष्णा जी के काफी वीडियो देखें जो अग्रिकल्चर और पस्वां से रेलेटिड थे तो उन वीडियो से मैं काफी इंस्पैर हुआ कि मैंने भी सूचा कि मैं भी इडिकंपोजर बनाओ और इसका अपने खितों में प्रियोग करूं पस्वां परियोग करूं तो मैंने स्टार्ट किया मैंने सिर्फ एक पाणिया अपनी गेह में बीकंपोजर के से दिया और एक मैंने उसमें फोलियर सफ्रे की थी तो मेरे को बहुत बढ़िया उसका रेजल्ट मिला गेहूं है जो पहले पीली थी और पांस दिन बाद में वो हरी हो गई तो उन से फिर मैं देखा रजएट अच्छा है तो मैंने भी देखा कि यह मैं आगे इसको काम पूर बढ़ा हूं अभी इसको बढ़ा करूं पहले मैंने दो-तिन ड्रम लेते चोटे स्टर पे तो अभी मैं इसको बढ़ाना है मेरे को इसको बढ़ा कि मैं सुचना हूं इसको अभी च्यार-पां दिन पहले डायरिया हो गया था यानि कि दस्त लग गए थे तो इसको मैं वैसे इंजेक्टेबल रिप्रेशन नहीं वह दिता हूं या कोई गोलियां वगर देता हूं तो उसके बाद में यह ठीक हो कि इसको डायरिया लगता है मैंने में दो में द पड़ी देता हूं तो ठीक हो कि अभी मैंने इसको ट्राहिल के तोर पे वो डी कंपोजर मेरे पास दस तिन कर ले बना हूं गाता वो पचास ग्राम सुबह स्याम सारे में दिया और इसका डैरिया बिल्कुल ठीक हो गया अभी इसका आप गोबर देख रहे हो अभी इसका य डारेक्ट बनाके किसानों के हाथ में डारेक्ट भी है जो जवी खेती में बहुत बड़ी आगकारगर है और आने वाले टाइम में मैं अभी इसकोचराओं की फोटल जवीड करूं और डीकंपोजर से मनलब जो भी मनलब प्रोड़ेक्ट बनते हैं वो